हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. करते हैं आपस में पॉजिटिव सा नमस्कार। आपने सुना होगा बहुत बार ये जुमला कि भैया जो पुरानी जनरेशन थी क्या टैलेंटेड थी, अब क्या होंगे स्टार। बट कुछ तो एक्चुअली में जेन्युइन टैलेंट था कुछ समय पहले तक, जब नाइन्टीज़ या फिर अर्ली टू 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 थाउजेंड के जो स्टार्स थे वो काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त थे। खैर Sanjay Dutt तो एटीज़ से भी चले आ रहे हैं। तो Sanjay Dutt, Raveena Tandon, Parth और Khushalii कुमार की जो मूवी आई है घुड़चढ़ी, यानी कि घोड़ी पे चढ़ना, वाइट घोड़ी के ऊपर चढ़ना शादी के लिए, ये जियो के ऊपर आई है। तो क्या ये इंटरेस्टिंग है? क्या जो सीनियर आर्टिस्ट है उन्होंने जूनियर आर्टिस्ट को या फिर न्यू कमर्स को ये दिखाया कि भाई कैसे एक्टिंग करी जाती है, कैसे रोमांस किया जाता है, ये सब चीज़ें। मैं बोलूँगा इसका आंसर हाँ भी है और ना भी है। जब आप ये मूवी देखोगे तो एक टाइम तक ये बहुत इंटरेस्टिंग चल रही होती है और उसके बाद कहीं ना कहीं जाके ये थोड़ी सी प्रिटेंशियस और उसके बाद फिर बड़ा रूटीन जॉब हो जाता है। मुझे उम्मीदें बहुत सारी थी इस मूवी के साथ, आ, लेकिन एक चीज़ मैं पहले before I go to the story and actual analysis, Sanjay Dutt and Raveena Tandon, they are a treat to watch again and they are very confident in, uh, in front of the camera, very casual. Uh, जिस तरीके से अगर कोई एक पुराना लव जो अगर एक दूसरे को कितने सालों बाद मिले तो ऐसा नहीं है कि उनके मन में लड्डू फूटने लग जाएंगे, बट लड्डू फूटने की एक अलग डायमेंशन होगी, एक ठहराव होगा, वो यहाँ पर आपको चीज़ देखने को मिलती है। हालांकि घुड़चढ़ी एक आपको एक फैमिली कॉमेडी ड्रामा के जोन के अंदर आपको लेके जाता है, बट हालांकि एक सीख भी इसके अंदर आ जाती है। इंटरेस्टिंग सी कहानी है, कहानी यंगस्टर्स की है, Parth और Khushalii की। कहीं ना कहीं वो एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, हालांकि जो उनका मिलने का तरीका है वो थोड़ा सा अजीब है और जिन सर्कमस्टेंसेस पे वो आते हैं वो थोड़ा सा अजीब हो जाता है, डायलॉग्स भी बहुत अजीब हैं, प्रोफेशनली मिलते हैं, लव शव हो जाता है। लेकिन पता चलता है कि उनके पेरेंट्स का भी पुराना इग्नाइटेड लव है जो आ गया है वापस, ठीक है। दोनों एक दूसरे को जानते नहीं थे, अचानक से टकराए Sanjay Dutt और रवीना, और उनको याद आया कि जी हम पुराने ज़माने में कभी एक लवर्स हुआ करते थे। अब अगर ये शादी कर लेते हैं तो जो लवर्स हैं बेसिकली Parth और Khushalii, वो हो जाएंगे क्या, ब्रदर एंड सिस्टर। तो क्या ये होगा, क्या ये अपना प्यार सेक्रीफाइस कर देंगे या पेरेंट्स कर देंगे या फिर इसका कोई भी एक और कोई रास्ता है, ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो ये मूवी का मोटा मोटा लेवल पे क्रक्स है, इसके अंदर कोई भी स्पॉइलर नहीं है। इसको पोजीशन ही ऐसे किया गया कि what should be the rightful way, old love versus new love. और इसके अंदर आ जाएंगी घर के ताने देने वाले जैसे <laughs> Aruna Irani, good to see her back again, बहुत ही मंझी हुई वो खिलाड़ी है, उनको अच्छा लगा देख के। बट मूवी के अंदर जहाँ थोड़ी बहुत अच्छी स्टोरी है, पेपर पे अच्छी दिख रही है, कुछ एक्टर्स भी अच्छे आगे बैलेंस बना दिया वेटरन एक्टर्स के साथ, नए एक्टर्स के साथ, वहाँ बहुत लंबी हो जाती है। प्लस थोड़ा सा ये जारिंग भी लग रही थी, जैसे पुरानी फील आ रही थी, क्योंकि 2022 की ये पिक्चर बनी हुई है और अब जाके रिलीज़ हो रही है, क्योंकि टी सीरीज़ ने भी बनाई, वो आराम से रिलीज़ कर सकते हैं, उनका पैसा लगा हुआ है, कहीं ना कहीं उनको भी कॉन्फिडेंस नहीं होगा इसके ऊपर कि भाई थिएटर में रिलीज़ करेंगे क्या होगा, तो उन्होंने भी कोशिश यही करी कि ओटीटी को भेज दिया जाए और जियो ने रिलीज़ कर दिया। तो मेरा तो यही मानना है कि इसके जो डायलॉग्स हैं वो थोड़ा सा इसका let down है, क्योंकि जिस तरीके से आ, लिखे गए हैं और जिस तरीके से डिलीवर भी करे गए हैं, तो आपको कहीं ना कहीं जो न्यू कमर्स हैं Parth और Khushalii, Khushalii हालांकि और मूवीज़ में आ चुकी हैं, वो कहीं ना कहीं आपको ऐसा लगता है कि बहुत इफेक्टिव तरीके से डिलीवर नहीं हुए हैं ना। Parth के जो शैतानी वाले हैं, because he is a character which is full of life, और Khushalii जो कि उसको कहीं ना कहीं ऑब्जर्व करे जा रही है फ्रॉम अ डिस्टेंस, आपको ऐसा लगता है कि they could have done much better. और केमिस्ट्री कहीं ना कहीं आपको बियॉन्ड अ पॉइंट आपको ऐसा लगता है कि थोड़ी सी बिजनेस एज यूजुअल लगने लग जाती है। रोमांस आपको फील होता है कहीं ना कहीं सीनियर आर्टिस्ट के अंदर, but at the same time after certain time वो भी प्रिटेंशियस सा हो जाता है। uh, फिर जो मूवी होती है इस तरीके की, उसका सारा का सारा न्यूक्लियस यूजली आ जाता है इमोशंस के ऊपर, कन्फ्रंटेशन के ऊपर। क्या वो बहुत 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 बेहतरीन है? uh, मैं ये बोलूँगा कि जो कन्फ्रंटेशन जब तक आते हैं तब तक वो बहुत ही रूटीन जॉब हो जाता है, और जिस तरीके से वो ख़त्म होती है मूवी उसके अंदर भी बहुत सेफ प्ले किया गया है। जहाँ तक प्रोडक्शन क्वालिटी का सवाल है, मैं ये बोलूँगा कि ये एकता कपूर के सीरियल से एक नॉच ऊपर है। आपको कहीं ना कहीं ऐसा फीलिंग आती रहेगी कि ये मूवी वाली क्वालिटी नहीं है, ना कलर कॉम्बिनेशंस ना कुछ। हालांकि सेट्स का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया गया, रियल लोकेशन पे किया गया है। आपको ऐसा नहीं है कि लोगों की कमी दिखेगी, ऐसा लगेगा कि हायर हुए हैं लोग तो जूनियर आर्टिस्ट भी होंगे, but at the same time फिर भी आपको ये बड़ी सीरियल वाली लुक यहाँ पर आपको आने वाली है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपको थोड़ा डिसअपॉइंटिंग सा लगता है कि इसके अंदर पोटेंशियल था, स्टोरी में दम था, और अच्छे अगर नए एक्टर्स ले लेते तो शायद और दम आ जाता, प्लस एडिटिंग शार्प होती, घंटे किसके पास होंगे ये देखने के लिए, जिनको प्रीमियर मिल गया उन्होंने जल्दी देख ली, जो भी कुछ हुआ। लेकिन ओवरऑल बेसिस पे एक Sanjay Dutt एंड Raveena Tandon जो कि अपने प्राइम के अंदर बहुत ही अच्छी जोड़ी लगा करते थे, बहुत ही हॉट एंड सेंशुअस टाइप की करीना ये रवीना लगती थी और Sanjay Dutt बिल्कुल ही हंक लगते थे। वो थोड़ा सा मिस्ड अपॉर्चुनिटी सी आपको थोड़ी सी यहाँ पर लगी। Though they have aged gracefully both of them, they are looking very good. जो बेटन था, जो यंगस्टर्स का, मैं बार बार सेम ही बात बोल रहा हूँ कि वो थोड़ा सा आपको लगा कि शायद they could have done better. My movie Shuvie score for this one would be I think two stars out of five. बहुत ज़बरदस्ती का ट्रैक है इसके अंदर, गाने वाने ये सब चीज़ें, ओटीटी के ऊपर ये सब चीज़ें नहीं चलता है। ये पुराने ज़माने की हिंदी फिल्म लग रही है, थोड़ा सा डेटेड है ये मामला। Bye bye.